फिर से स्वागत करता हूं आपका बिहार बोर्ड के नंबर वन चैनल में। जी दोस्तों, यानी आज हम लोग बात करेंगे इंटर मैट्रिक के रिजल्ट को लेकर के, या उसका मूल्यांकन जो है यानी कब से शुरू हो रहा है और कब तक आप लोगों का रिजल्ट आने का संभावना है। पूरी तरह से आज चर्चा इस वीडियो में करेंगे, आपको पूरी तरह से ए टू जेड आपको इस वीडियो में हम बताएंगे। तो चलिएगा इस आप लोग इस वीडियो में अंत तक बने रहेंगे। और मैं वीडियो शुरू करने से पहले आपसे लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अभी तक अगर आप मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिएगा इस हम लोग शुरू करते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं इस न्यूज़ के कटिंग पेपर को, और आप ध्यान से देखिएगा। इंटरमीडिएट छब्बीस फरवरी से दो शिफ्टों में होगा मूल्यांकन का कार्य, ठीक है। रात नौ बजे तक कॉपियों की मतलब की जांच। तो देखिए आपको बता रहे हैं कि जो मूल्यांकन जो आप लोग समझ रहे हैं यानी कॉपी की जो जांच होती है तो उसी को ही यानी मूल्यांकन कह लेते हैं। तो यह क्या है, यानी छब्बीस फरवरी से दो शिफ्टों में होगा मूल्यांकन। तो आप लोगों का जैसे कि दो पाली में आप लोगों का एग्जाम हो रहा था, तो उसी तरह यानी छब्बीस तारीख से आप लोगों का दो शिफ्टों में एग्जाम होंगे और रिजल्ट जो है आप लोग का यानी कब तक आने वाले हैं उसके बारे में आपको हम बता रहे हैं। तो ध्यान से देखिएगा, ये पटना के ग्यारह मूल्यांकन केंद्रों पर इंटर की कॉपियां की जांच हो रही है। तो पटना के जो है ग्यारह मूल्यांकन जो केंद्र है उस पर यानी अलग अलग जिला के मतलब अनुसार यानी डिवाइड किया गया है। तो पटना में यानी ग्यारह ग्यारह केंद्र बनाया गया है और सभी कक्षा से मतलब सैनिटाइज कराया जाएगा। तो ये तो अभी तो होगा ही क्योंकि कोरोना वायरस काल चल रहा है, तो अभी पता ही होगा आप लोगों को। देखिए आगे फिर क्या करा कि इंटर वार्षिक परीक्षा दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार इक्कीस की उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन छब्बीस फरवरी से शुरू होगा जो आठ मार्च तक चलेगा। तो आप लोगों को बता रहे हैं कि इंटर का जो है आठ मार्च तक चलेगा। तो आप इससे पता लगा सकते हैं कि आठ मार्च तक आपका यानी मूल्यांकन बोर्ड को यानी भेजा जाएगा। आठ मार्च को सभी का रिजल्ट यानी चेकआउट हो जाएगा और वह आठ मार्च को आप लोगों को भेज दिया जाएगा बोर्ड को रिजल्ट, ठीक है। तो बोर्ड को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को बता रहे हैं हम कि दो से तीन दिन लगेंगे। अगर आठ मार्च से अगर तीन दिन अगर कर लेते हैं तो ग्यारह मार्च यानी आपका यानी पंद्रह से ग्यारह मार्च से अंदर यानी पंद्रह मार्च के अंदर आपका यानी इंटर का रिजल्ट आ जाएंगे। तो आप लोग निश्चिंत रहिए, ग्यारह तारीख से पंद्रह तारीख तक यानी आप लोगों का यानी जो आने वाला है ये इंटर का रिजल्ट आने वाला है। जितने सारे बच्चे हैं आप लोग खुशी मनाइए क्योंकि आप लोग का ग्यारह से पंद्रह मार्च के अंदर आप लोगों का रिजल्ट करा रहा है। बिहार बोर्ड बहुत ज़्यादा ही तेज़ चलने वाला है क्योंकि ये हिंदुस्तान के ऐसे बोर्ड है जो मतलब काफ़ी तेज़ चल रहे हैं। ऐसा कोई बोर्ड नहीं है जो रिकॉर्ड तैयार कर रहा है, बार बार इतिहास रच रहा है, इस तरह का रिकॉर्ड बना रहा है, ठीक है। क्योंकि इस कोरोना काल महामारी में भी आप इंटर यानी इंटर का एग्जाम यानी कंडक्ट कराया है, लेकिन ऐसा ऐसा बोर्ड है जहाँ प्रमोटेड पूरा पूरा यानी ईयर को यानी प्रमोट कर दिया गया है। तो लेकिन देखिए आप बिहार बोर्ड की ये कमालत है। तो देखिए आगे कहाँ तक ये सफल हो पाता है। तो आगे देखते हैं हम लोग फिर क्या करा कि मैट्रिक का जो होगा कब से होगा। तो देखिए सबसे पहले आपको बता रहा है कि सात बजे से यानी ये जो है यानी सात बजे तक यानी निर्धारित समय मूल्यांकन का केंद्र पर जाना पहुंचना होगा। और ये सात बजे साढ़े सात बजे से लेकर दो से मतलब ढाई बजे तक यानी फर्स्ट शिफ्ट का जो है यानी फर्स्ट शिफ्ट में यानी आपका कॉपी का जांच होगा। उसका सेकंड जो जांच होगा तो कब से होगा यानी शुरू यानी पटना से ग्यारह मूल्यांकन केंद्र बनाया गया है, ठीक है, जो साढ़े नौ बजे तक मूल्यांकन कार्य में लोग सभी कर्मियों प्रवेश कर लेना होगा। सॉरी, तो ये जो है आप लोगों का साढ़े नौ बजे तक यानी इसको कार्य कार्यालय में यानी प्रवेश करना होगा। और ये आप लोगों को लगभग चलेगा दो से ढाई ढाई घंटा, मतलब सॉरी दो बजकर यानी तीस मिनट तक ये आपका मतलब क्या रहेगा, ये फर्स्ट शिफ्ट रहेगा। तो उसी तरह सेकंड शिफ्ट का भी चालू हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे हम लोग मैट्रिक के बारे में बात करते हैं। तो मैट्रिक के मुख्य विषयों की परीक्षा समाप्त हो गई है। मंगलवार को आप लोगों का यानी परीक्षा जो है मैट्रिक का यानी समाप्त हो चुका है। तो आप लोग यानी मैट्रिक का जो मूल्यांकन की अगर हम बात करें तो मैट्रिक का मूल्यांकन का यानी जो है प्रक्रिया उसी तरह यानी इसके जस्ट मतलब चार से पाँच दिन के अंदर यानी आप लोगों का यानी मूल्यांकन की प्रक्रिया यानी शुरू कर दिया जाएगा। लेकिन ऐसे कोई पेपर में मतलब डिटेल्स नहीं बताया, लेकिन जो है मैट्रिक का यानी बहुत जल्दी यानी किया जाएगा। और आप लोगों को बता देते हैं, जब अगर ये ग्यारह से पंद्रह अंदर पंद्रह मार्च के अंदर तक अगर आपका इंटर का रिजल्ट देता है तो ये पंद्रह से बीस के अंदर आप लोगों को मैट्रिक का रिजल्ट मिल जाएंगे। क्योंकि इस बार जो है बहुत बड़ा रिकॉर्ड बनाना चाहता है बिहार बोर्ड, जो ऐसा पहले बार यानी इतिहास रचेगा, क्योंकि इतना तेज़ी से बोर्ड यानी कॉपी जांच कर रहा है, जिसमें दो शिफ्टों में यानी आप लोगों का कॉपी जांच होगा। और इसमें आप लोगों को पूरी तरह से बताया गया है कि नौ रात नौ बजे तक यानी कॉपी का जांच किया जाएगा। बताइए, रात नौ बजे तक यानी कॉपी की जांच किया जाएगा और सुबह सात बजे तक यानी निर्धारित इसका मूल्यांकन केंद्र पर जाकर के सबको पहुंचना होगा। और साढ़े नौ बजे से स्टार्ट हो जाएगा कॉपी जांच करना। और आप लोगों को बताते हैं कि ये प्रक्रिया जो चलने वाला है ये रात नौ बजे तक कॉपियों की जाँच में चलेंगे। तो गाइस आज की तो ये इन्फॉर्मेशन जो था ये इंटर और मैट्रिक वाले के लिए था। गाइस अगर ये इन्फॉर्मेशन अगर आप लोगों को अच्छा लगा है तो आप लोग एक बार जंप करके शेयर कर देंगे अपने दोस्तों में। मैं आपके लिए इतना मेहनत करता हूँ, मेरे लिए आप इतना जरूर कर सकते हैं। चलिए गाइस, सो आज के वीडियो को यहीं तक मैं एंड करता हूँ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।